हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? मैं बिल्कुल ठीक हूं और उम्मीद करती हूं आप लोग भी बिल्कुल ठीक होंगे। जी हां, बिग बॉस सीजन 16 बहुत इंटरेस्टिंग मोड पर आ चुका है। बस अब चार दिन बचे हैं, शो का फिनाले है, ट्रॉफी कौन जीतेगा ये सब कुछ हो जाएगा खुलासा। और इसी बीच वोटिंग ट्रेंड लगातार बदल रहे हैं। जी हाँ, कल से ओपनिंग वोटिंग ट्रेंड सामने आने लगे थे और आज का जो वोटिंग ट्रेंड है वो बदलाव हो रहे हैं उसमें, जहां एक तरफ Priyanka का फैंडम उन्हें लेकर बहुत ज्यादा एक्टिव है, तो वही कहीं ना कहीं mc stan भी Shiv ठाकरे को अब कड़ी टक्कर दे रहे हैं। ऐसी टक्कर कि Shiv अगर नंबर दो पर पहुंचते हैं तो वही अगले पल mc stan के फैंस इतने वोट्स कर देते हैं कि mc stan Shiv को नंबर तीन पर धकेल देते हैं। और जो ताजा वोटिंग ट्रेंड सामने आया है, ये वोटिंग ट्रेंड भी है बहुत ज्यादा चौंकाने वाला, क्योंकि इस वोटिंग ट्रेंड के मुताबिक नंबर वन पर तो Priyanka अभी भी अपनी जगह बनाए हुए है। Priyanka कलर्स का फेस है, सबकी शान है, सब उससे बहुत पसंद करते हैं, उसकी एक्टिंग, उसका अंदाज, उसका you know एक यूनिक उसका जो नेचर है उससे काफी सराहा जाता है। वही अगर दूसरे नंबर पर कोई अभी फिलहाल नजर आ रहा है तो वो है mc stan, और तीसरे नंबर पर Shiv ठाकरे ने जगह बनाई है। लेकिन Shiv और mc stan के जो वोट्स है वो काफी ज्यादा you know margin बहुत ज्यादा कम है। तो बार बार ना Shiv और mc stan में ऊपर नीचे ऊपर नीचे लगा हुआ है और ऐसा ही कुछ हाल है शालीन और archana गौतम का। हालांकि अभी जो लेटेस्ट वोटिंग ट्रेंड है इसमें archana नंबर फोर पर है और Shalin bhanot नंबर फाइव पर है, लेकिन लगातार ये दोनों में भी जो मुकाबला है वो बहुत ज्यादा कड़ा हो चुका है। जो archana गौतम के डाई हार्ट फैंस है वो उन्हें कहीं ना कहीं you know game को जितवाने के लिए बहुत शिद्दत से वोट दे रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं शालीन बहुत ज्यादा कमजोर नजर आ रहे हैं। उनके भी फैंस हैं लेकिन उतने ज्यादा नहीं है, तो हो सकता है शालीन फाइव नंबर पर ही रहें और जो archana है वो नंबर फोर पर आ जाए। कैसा लगा वीडियो कमेंट में बता सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही, देखते रहिए Gossip Town.